आप सभी को नए साल की बहुत बहुत शुब कामना है मैं आशा करता हूँ कि नए साल आप सभी के जीवन में नई खुशियां लेकर रहे तो जैसा कि मैंने कहा था कि मैं आपको इंडिया में घटी एक ऐसी घटना के बारे में बताऊंगा जो की बहुत ही ज़्यादा रह समय थी और जिस घटना में 600 से भी ज़्यादा लोग मारे गए थे तो आज मैं आपको इस घटना के बारे में बताऊंगा दरसल ये घटना भारत देश के उत्तर प्रदेश राज्य में सन 1878 में घटी थी उस तमें उत्तर प्रदेश राज्य के बनबीरपुर और उसके आसपास के कई गाउं में वेर वुल्फ ने 624 लोगों को मार डाला था जी हाँ आपने बिल्कुल सही सुना है वेर वुल्फ यानि आधा इंसान आधा भेडिया लेकिन दोस्तों इस गटना की डेटेल में जाने से पहले कुछ और बाते भी मैं आपको बताना चाहूंगा बात यह है कि जब मैं छोटा था तब मुझे मेरे नाना नानी रूप बदलने वाले बेडियों की कहानिया सुनाते थे वो बताते थे कि पहले के समय में ऐसे मायावी भेडिये भी होते थे जो इनसान का रूप ले लेते थे वो बहुत खतरनाक होते थे और वो ज़्यादत तर बच्चों को शिकार बनाते थे अपने नाना नानी की ये बात सुनकर मुझे हसी आ जाती थी क्योंकि मुझे लगता था कि वो मुझे डराने के लिए इस तरह की बाते कर रहे हैं लेकिन वो बहुत सीरियस होकर ये बाते बताते थे और वो कहते भी थे कि ये कोई मनगढंत कहानिया नहीं है बलकि ये पुराने समय में बीच चुकी सची घटना है मैंने भी कभी नहीं सोचा था कि जिन कहानियों को कालपनिक समझ कर मैं हसता था वो सच भी हो सकती है खैर घटना ये है कि सन 1878 में उत्तर प्रदेश के बनबीरपूर और उसके आसपास के कुछ गाओं में आदम खोर भेडियों ने आतंक मचा रखा था वो भेडिये गाओं के लोगों को मार कर खा रहे थे और जादा तर वो छोटे बच्चों को अपना शिकार बना रहे थे ये वो समय था जब इंसानों की अबादी कम थी पर जंगल जादा होते थे ऐसे हालात में लोगों को जंगली जानवरों से ज़्यादा खत्रा होता था इसलिए लोग पहले सही सजग होकर रहते थे लेकिन जब सन 1878 में बनबीर पूर और उसके आसपास के इलाकों में आदम खोर भेडियों ने हमले करने शुरू किये तब वहां की लोग बहुत ही ज़्यादा साउधानी बरतने लगे थे गाउं के सभी आदमी रात भर लाठी डंडे लेकर पहरा देते थे और सभी औरते बच्चों को पूरा दिन घर के अंदर ही रखती थी पर इतना सब करने के बाद भी आदम कोर भेडिये गाउं के लोगों को अपना शिकार बनाई लेते थे भेडियों के हमलों में जब बहुत से लोगों की जान चली गई तब ब्रिटिश प्रशासन की पुलिस वहां पर इन्वेस्टिगेशन करने पहुँची पुलिस ने जब पूछताच की तब वहां के लोगों ने पुलिस को बताया कि इन्सानों पर हमला करने वाले ये भेडिये कोई मामूली भेडिये नहीं हैं बलकि ये मानव भेडिये हैं जो की आधे इन्सान और आधे भेडिये होते हैं गाउं के लोगों की इस बात पर ब्रिटिश पुलिस को बिलकुल भी विश्वास नहीं हुआ तब एक 10 साल की लड़की जिसका नाम सीता देवी था उसने पुलिस को बताया कि उसने अपनी आँखों से उस मानो भीडिये को देखा है उस लड़की ने कहा कि वो मानो भीडिया चारों हाथ पैरों पर चलते हुए आया और उसने अचानक से मेरे छोटे भाई आनंद को पकल डिया फिर वो शैतान किसी इंसान की तरह दो पैरों पर खड़ा हो गया इसके बाद वो मेरे भाई को अपने कंदे पर रखकर वहां से भाग गया उस बच्ची ने पुलिस को ये भी बताया था कि वो शैतान काला कोट, हेलमेट और गौगल भी पहने हुए था इतना ही नहीं बलकि उस बच्ची के दादा जी जिनका नाम राम लखन था उन्होंने भी कहा था कि ये किसी बेडिये का काम नहीं है बलकि एक कोई और ही जीव है जो लोगों को मार रहा है हमने इस जीव को अपनी आखों से देखा है लेकिन प्रशासन के दबाओ की वज़ा से हम इसे बेडिये का काम बताते है हाला कि हम अच्छे से जानते हैं कि ये किसी भीडिये का काम नहीं है दोस्तो आनन्द नाम के उस बच्चे को वेरवुश द्वारा उठाये जाने के तीन दिन बाद ही ब्रिटिश पुलिस को गाउं से दूर जंगल में उस बच्चे यानि आनन्द का सर मिला था डॉक्टरों ने जब उस बच्चे के सर की जाँच की तब उन्होंने बताए कि इस बच्चे को भेडियों ने मारा है दोस्तो बनबीरपूर और उसके आसपास के इलाकों में हुए इन भेडियों या मानव भेडियों के हमले में 624 लोगों की जान गई थी और जिस तरह से अचानक ये हमले शुरू हुए थे उसी तरह से कुछ समय बाद ही अचानक से ये हमले अपने आप बंद भी हो गए थे ये घटना सिर्फ भारा थी नहीं बलकि पूरे विश्व में भेडियों द्वारा मारे गए लोगों की संख्या के मामले में सबसे बड़ी घटना है मतलब इतने कम समय में और इतने चोटे शेत्रफल में भेडियों के हमले में इतने लोग कहीं भी नहीं मारे गए इस तरह के और भी कई सारे इंसिडेंट इंडिया में हो चुके हैं जैसे कि 1996 में उत्तर प्रदेश के ही राय बरेली जिले में भी बेडियों द्वारा इंसानों को मारे जाने की खबरे आये थी पर सोचने वाली बात ये है कि वहां के लोग इन हमलों का जिम्मेदार किसी भीडिये को नहीं बलकि मानव भीडिये यानि की वेरवुल्फ को मान रहे थे तो ये थी वेरवुल्फ से जुड़ी रह समय घटना जो इंडिया में घटी थी और जिसमें 624 लोग मारे गए थे आप लोगों को कुछ ऐसी रोचक बाते बता सकता हूं जिससे आप खुद इस बात का अंदाजा लगा सकते हैं कि ये जीव सच में हो सकता है या नहीं बात यह है कि लोग वेरवुल्फ को मुवीज या टीवी प्रोग्राम की वज़े से जानते हैं और ज़्यादा तर लोग यही समझते हैं कि वेरवुल्फ मॉडर्न टाइम में लोगों के इंटेटेन्मेंट के लिए गढ़ा गया एक कालपनिक जीव है पर इंडिया में सन 1878 में घटी वेरवुल्फ की घटना की तरह ही दुनिया भर में कई जगहों पर इस जीव को देखे जाने की घटनाएं हो चुकी है जैसे कि फ्रांस में सन 1764 से लेकर सन 1767 तक एक बहुत ही अजीब और खतरनाक जीव ने 102 लोगों को मार डाला था जो लोग उस जीव के हमले से बच गए थे उन्होंने बताया था कि वो एक भेडिया जैसा पर बहुत ही बड़ा जीव था वहां के लोगों का मानना था कि वो जीव एक वेरवुल्फ है जो रात में इनसान से भेडिया बन जाता है और लोगों का शिकार करता है उस रहसमयी जीव को जीन चैस्टल नाम के एक शिकारी ने सिल्वर बुलेट यानि की चांदी की गोली से मार डाला था इस समय स्क्रीन पर आप उस जीव की हाथ से बनी असली पेंटिंग देख सकते हैं इसके अलावा सन 1993 में अमेरिका के विसकॉंसिन में भी वेर वुल्फ जैसे ही जीव को देखे जाने की बहुत सी घटनाय हो चुकी है इस जीव को बीस्ट आफ ब्रे रोड के नाम से भी जाना जाता है एक और बात मैं आपको बताना चाहूंगा कि अमेरिका के ही मिशिगन इलाके में दो पैरों पर चलने वाले बड़े से भेडिये को भी देखे जाने की बहुत सी घटनाय हुई थी उस जीव को वहाँ के लोग डॉग मैन कहते हैं इतना ही नहीं बलकि आज से चार हजार साल पुराने एक लेख में भी वेर वुल्फ जैसे ही जीव का जिक्र मिलता है ये लेख मिट्टी की टैबलेट पर लिखा गया था वो भी आज से चार हजार साल पहले इस लेख को दा एपिक आफ गिलगमेश नाम से जाना जाता है इस लेख पर लिखी किताब भी आप आप अनलाइन स्टोर से खरीद सकते हैं दोस्तों उत्तर प्रदेश के बनबीरपुर गाउं में वेर वुल्फ से जुड़ी इस घटना के बारे में जानकारी मुझे आपको सिर्फ इतना कीवर्ड सर्च करना है वेर वुल्फ अटैक इन इंडिया इन 1878 इतना कीवर्ड सर्च करने के बाद आपको इस घटना के बारे में जानकारी मिल जाएगी दोस्तों एक आखरी बात आप लोगों को बताना चाहूंगा कि वेर वुल्फ बनने का जो सबसे में तरीका है वो ये है कि कुछ खास तरह के रिच्वल्स या काले जादू की क्रिया करके अपने उपर शराप लिया जाता है और उस शराप से ही इनसान वेर वुल्फ या मान अगर आप चाहें तो खुद ही इन किताबों को पढ़कर वेर वुल्फ बनने का ट्राइ कर सकते हैं